मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. शुरुआत करते हैं आज के Top 5 खबरों की। ठाणे शहर में जगह जगह पर मनसे पार्टी का बैनर लगाया गया है। इस बैनर में लिखा गया है, राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं भगवाधारी। दरअसल Raj thackeray ने पाँच जून को अयोध्या जाने का ऐलान किया है और तभी से ही लगातार मनसे पार्टी के नेता उन्हें हिंदुत्ववादी और बाल ठाकरे के बाद उनके असली हकदार के तौर पर पेश कर रहे हैं। शील कल्याण रोड पर देसाई नाका के पास एक स्विफ्ट Car में अचानक आग लग गई। Car मालिक मोहनदास मेनन चेंबूर से डोंबिवली की तरफ जा रहे थे और तभी चलती हुई Car में आग लगी। हालांकि मौके पर पहुंची दमकल विभाग ने आग पर काबू पा लिया। गाड़ी पूरी तरह से जल चुकी थी। हालांकि इस आग में किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है। Kalyan रेलवे स्टेशन पर भयानक हादसा सामने आया है, जहां चलती हुई एक्सप्रेस ट्रेन से एक यात्री प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच में गिरते गिरते बचा। मौके पर मौजूद एक पुलिस कांस्टेबल ने बड़ी ही फुर्ती से इसे बचा लिया। इस यात्री का नाम पवन अशोक उपाध्याय है, जो उत्तर प्रदेश के मुस्तफ़ाबाद के सरैया सुल्तानपुर का रहने वाला है। देश भर में सांप्रदायिक तनाव और हिंसा को देखते हुए Mumbai Police ने अब तक चार महीने में कुल बारह हज़ार आठ सौ सोशल मीडिया पोस्ट डिलीट कर चुकी है। Mumbai Police की स्पेशल ब्रांच ने जनवरी महीने में ही पाँच हज़ार सात सौ चौवन पोस्ट डिलीट की और फरवरी में चार हज़ार दो सौ बावन पोस्ट डिलीट की और मार्च महीने में तीन हज़ार नौ सौ अट्ठावन पोस्ट डिलीट किए गए हैं। Mumbai Police की आर्थिक अपराध शाखा ने नई कंपनियों के पंजीकरण के संबंध में नियमों का उल्लंघन और धोखाधड़ी कर भारतीय कंपनियों का निदेशक बनने के मामले में साठ विदेशियों समेत एक सौ पचास लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई है, जिसमें साठ विदेशियों में से चालीस चीन के हैं। एक पुलिस अधिकारी ने सोमवार को जानकारी दी कि पंद्रह अप्रैल के बीच में कई एफ I R दर्ज किए गए हैं और मंगलवार को भी चार एफ I R दर्ज होंगे। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.